क्या आपको पता है, आप सौ रुपये invest करके करोड़ों रुपए बना सकते हो? शायद आपको मेरी ये बात मजाक लग रही होगी, पर मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, ये बिल्कुल सच है। असल में होता यह है कि हमारे देश में स्कूलों में फाइनेंशियल एजुकेशन सिखाई ही नहीं जाती है और हमारे घर पर भी हमारे माता पिता इन चीज़ों के बारे में नहीं जानते हैं, जिस वजह से वो भी हमें ऐसी चीज़ें नहीं सिखा पाते हैं। एक मिडिल क्लास फैमिली में जब भी बात इन्वेस्टमेंट की होती है तो उनके पास invest करने के लिए सिर्फ दो चार चीज़ें ही होती है और वो उनके ऊपर कुछ सोच ही नहीं पाते हैं। और वो चीज़ें हैं एफ डी, आर डी और एल आई सी। इन तीनों में अपना पैसा डालने का मतलब ही है अपने पैसों को आग लगा देना। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, ये मैं आपको अभी समझाता हूँ। अभी आपको स्क्रीन पर अभी तक की इंटरेस्ट रेट दिख रही होगी एफडी की। तो देखिए समय के साथ ही कैसे इनमें उतार चढ़ाव आ रहा है, कभी ये कम हो रही है, कभी ज़्यादा हो रही है। और अभी हाल फिलहाल आप दो इसमें 2022 तक देख सकते हो, इसमें काफ़ी कम इंटरेस्ट रेट है और 2023 के आंकड़े भी आप साइड में देख सकते हो। और वर्तमान में 2023 में यह इंटरेस्ट रेट चल रहा है। तो इसी तरह एफडी की तरह ही आरडी में भी इंटरेस्ट रेट चलता है और एलआईसी में भी इंटरेस्ट रेट इसी हिसाब से चलता है। और वैसे भी एलआईसी एक इंश्योरेंस कंपनी है जहां आप इंश्योरेंस ले सकते हो, पर लोग एलआईसी में इन्वेस्टिंग के हिसाब से पैसा डालते हैं, जिसमें उन लोगों को ना तो ढंग से इंश्योरेंस कवर मिलता है और ना ही सही से इन्वेस्टिंग हो पाती है। लोगों को ये समझ ही नहीं आता है कि इंश्योरेंस एक अलग चीज़ है और इन्वेस्टिंग एक अलग चीज़ है। अब आपके मन में सवाल होगा कि ऐसी इन्वेस्टिंग कहाँ करें जहाँ हम सौ रुपये से करोड़ रुपए बना सकते हो। तो आपको इन्वेस्टिंग ऐसी जगह करनी है जहाँ आपको रिटर्न पंद्रह परसेंट से बीस परसेंट तक मिले, तभी पॉसिबल है कि आपके सौ रुपये की इन्वेस्टिंग आपको करोड़ रुपए बनाकर दे सकती है। तो ऐसी जगह है शेयर मार्केट। यहाँ आपको पंद्रह से बीस परसेंट तक के रिटर्न आराम से मिल जाते हैं। पर यहाँ प्रॉब्लम यह होती है कि शेयर मार्केट को समझना हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। तो ऐसे में एक साधारण इंसान तो शेयर मार्केट में पैसा नहीं डालेगा क्योंकि उसे शेयर मार्केट की समझ नहीं है। तो ऐसे में क्या किया जाए? तो ऐसे में एक रास्ता है और उस रास्ते का नाम है Mutual Fund. Mutual Fund कंपनियों में ऐसे एक्सपर्ट होते हैं जो शेयर मार्केट को बहुत अच्छे से जानते हैं और समझते हैं। वो लोग आपके पैसे को शेयर मार्केट में आपकी जगह पर लगाते हैं और आपको जो भी प्रॉफिट होता है उसमें से वो अपना कमीशन काट कर आपका पैसा आपको प्रॉफिट के साथ लौटा देते हैं। इन कंपनियों का कमीशन 0.1% से लेकर 2% तक होता है और ये कमीशन निर्भर निर्भर करता है कि आप किस फंड हाउस से Mutual Fund ले रहे हो और कौन सा वाला Mutual Fund चुन रहे हो।
अब आपको शुरुआत में सिर्फ एक काम करना है, आपको एक सही फंड ढूंढना पड़ेगा जो अच्छे रिटर्न देता हो, और ये जानकारी आपको गूगल पर सर्च करने से मिल जाएगी कि कौन सा फंड कितना तक रिटर्न देता है। अब आप चाहें तो उस फंड में एक बार में पैसा डालकर छोड़ सकते हो या फिर आप हर महीने एसआईपी के जरिए पैसा डाल सकते हो, ये आपकी अपनी मर्जी होगी। अब यहाँ मैं आपके सामने दो कैलकुलेशन करूंगा, जिसमें एक कैलकुलेशन में तो हम एक साथ पैसा डालेंगे और एक कैलकुलेशन में हम हर महीने पैसा डालेंगे, तो दोनों के बीच में अंतर देखिएगा। तो सबसे पहले हम हर महीने invest करेंगे और हम यहाँ एक ऐसा फंड चुनेंगे जो लगभग हमें तकरीबन 15% तक का रिटर्न दे। अब हम सौ रुपये डालेंगे अगले 50 सालों के लिए, तो अगले 50 सालों में आपका जमा हो जाएगा साठ हजार रुपये और आपका कुल रिटर्न बनेगा एक करोड़ चौसठ लाख रुपए। तो अब आप खुद सोचिए कि सिर्फ आपने साठ हजार रुपये ही तो जमा करें, वो भी 50 सालों में, तो उसमें आपका रिटर्न बन रहा है एक करोड़ चौसठ लाख रुपए। और एक बात, यह इन्वेस्टमेंट हम हमारे लिए नहीं कर रहे हैं, यह हम हमारे बच्चों के लिए कर रहे हैं। यानी कि आप हर महीने सौ रुपये भी invest करोगे तो आप अपने बच्चों को एक करोड़ चौसठ लाख रुपए देकर जा सकते हो। यह तो सिर्फ आपकी इन्वेस्टिंग वाली कमाई है। लेकिन अब आपके मन में सवाल आया होगा कि हम हर महीने सौ रुपये से ज़्यादा invest करें तो कितना पैसा बनेगा। अब हम सौ की जगह एक हज़ार रुपये invest करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपका आपका जमा हो जाएगा बारह हज़ार रुपये, यानी कि पहले साल में आपका बारह हज़ार रुपये जमा हो जाएगा और आपकी मेच्योरिटी वैल्यू होगी तेरह हज़ार बाईस रुपये। अब अगले दस साल में आपका जमा हो जाएगा एक लाख बीस हज़ार रुपये और आपकी मेच्योरिटी वैल्यू होगी दो लाख अस्सी हज़ार रुपये। और इसी तरह बीस साल बाद आपका जमा पैसा हो जाएगा दो लाख चालीस हज़ार रुपये और आपका पैसा अब तक बन चुका है पंद्रह लाख सोलह हज़ार रुपये। और तीस साल बाद आपकी जमा राशि हो जाएगी तीन लाख साठ हज़ार रुपये और आपका अमाउंट अब होगा सत्तर लाख दस हज़ार रुपये। और चालीस साल बाद आपका जमा हो जाएगा चार लाख अस्सी हज़ार रुपये और आपका अमाउंट अब होगा तीन करोड़ चौदह लाख रुपए। यानी कि आप अगले चालीस साल तक हर महीने एक हज़ार रुपये जमा करते रहे तो आप अपने बच्चों को तीन करोड़ रुपए दे सकते हो। और सबसे बड़ी बात यह है कि चालीस साल में सिर्फ चार लाख अस्सी हज़ार रुपये ही तो जमा करने पड़े, वो भी आपको महीने से करना पड़े, जिससे आपके ऊपर कोई लोड भी नहीं आया। अब हम हमारी दूसरी कैलकुलेशन करेंगे जिसमें हम सिर्फ एक बार में ही पैसा डालेंगे, तब देखते हैं कितना पैसा बनता है। हमने पहले वाली कैलकुलेशन में चार लाख अस्सी हज़ार रुपये जमा करे थे पूरे चालीस साल में। अब हम उसी फंड में यह पैसा हम एक साथ डालेंगे और भूल जाएंगे, यानी कि बीच में हम एक रुपये भी नहीं डालेंगे। तो अगले दस साल में आपका पैसा बन जाएगा उन्नीस लाख बयालीस हजार रुपये और बीस साल में यह पैसा हो जाएगा अठहत्तर लाख छप्पन हजार रुपये और तीस साल में यह पैसा होगा तीन करोड़ अस्सी लाख रुपए।
यानी कि अब आप देख सकते हो कि वहाँ पर तीन करोड़ होने में हमें चालीस साल लगे थे और यहाँ पर हम सिर्फ़ तीस साल के अंदर ही तीन करोड़ बन गए। और अब इसे हम अगले चालीस साल तक रख लेते हैं तो आपका पैसा बन जाएगा बारह करोड़ छियासी लाख रुपए। अब आप खुद सोचिए कि क्या आप कभी बारह करोड़ छियासी लाख रुपए कमा पाते? ये इतनी बड़ी रकम है। तो ये जादू है compounding का। अब हमने दोनों तरह की कैलकुलेशन कर ली है। जब हम हर महीने एक हज़ार रुपये जमा कर रहे थे, तब हमने जमा किया चार लाख अस्सी हज़ार रुपये और वो चालीस साल में बन गए तीन करोड़ चौदह लाख रुपए। और हम जब अब यही अमाउंट एक साथ डाल दिया तो चालीस साल बाद ये बन गया बारह करोड़ छियासी लाख रुपए। अब आप खुद सोचो कि आप अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी भी बारह करोड़ छियासी लाख रुपए कमा पाते या फिर नहीं। इसलिए आप पैसा सेव करने के साथ साथ उसे invest करना भी शुरू करो, ताकि आपका पैसा भी समय के साथ ग्रो हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। तो आज के लिए इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे हम किसी ऐसे नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।